मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि धान की तरह अन्य फसलों के उत्पादन के लिए भी सहकारी बैंक से आसानी से ऋण मुहैया कराया जाएगा। इसके लिए ऋणमान में भी बदलाव किया जाएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा किसान दलहन, तिलहन और नगद फसलों की खेती कर ज्यादा आमदनी कमा सकें। उन्होंने कहा कि राज्य में राजीव गांधी किसान न्याय योजना, गोधन न्याय योजना के उत्साहजनक परिणाम देखने को मिल रहे हैं। श्री बघेल बिलासपुर में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय कृषि समृद्धि मेले के समापन समारोह को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी आजीविका का प्रमुख आधार कृषि है। नए नए प्रयोगों से राज्य में कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई है। उन्होंने कहा कि उद्यानिकी और वानिकी के क्षेत्र में काफी संभावनाएं हैं। बिलासपुर संभाग में सिंचाई की अच्छी सुविधा है और किसान मेहनतकश हैं। राज्य सरकार के सहयोग से जरूर उद्यानिकी का रकबा यहाँ बढ़ेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि फसल विविधता को हम बढ़ावा दे रहे हैं। धान के बदले अन्य फसल और वृक्ष लगाने पर दस हजार प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि भी दी जा रही है। उन्होंने कहा कि कोदो कुटकी और रागी की फसल खरीदने वाली देश की अकेली राज्य सरकार है। कोदो कुटकी तीन हजार और रागी तीन हजार तीन सौ सतहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से सरकार इसे खरीदती है। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि तीन दिनों में तीस हजार से ज्यादा लोगों ने मेले का अवलोकन कर खेती किसानी की उन्नत तकनीकी सीखी है। इन नई तकनीकों का इस्तेमाल वे अपनी खेतों पर करेंगे और ज्यादा लाभ कमाएंगे। राजस्व और आपदा प्रबंधन मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने कहा कि हमने न केवल किसान बल्कि कृषि मजदूरों की सहायता का ख्याल भी रखा है। लगभग साढ़े तीन लाख कृषि मजदूरों को साल में छह हजार की सहायता कर रहे हैं। इस साल इसे बढ़ाकर सात हजार रुपये कर दिया गया है। सचिव कृषि विभाग डॉक्टर एस भारतीदासन ने स्वागत भाषण दिया। इस अवसर पर संसदीय सचिव शकुंतला साहू, विधायक शैलेश पांडे, विधायक रजनीश सिंह सहित बड़ी संख्या में राज्य भर से आए किसान, जनप्रतिनिधि और गणमान्य नागरिक उपस्थित थे।